नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूं मनीष अवस्थी। जी हां, तथ्य में हम बात करेंगे प्रधानमंत्री narendra modi के आगामी america दौरे की। प्रधानमंत्री narendra modi अगले महीने america के दौरे पर जाने वाले हैं। इस बीच america की एक कांग्रेस समिति ने बाइडन सरकार से भारत को NATO प्लस का हिस्सा बनाने की सिफारिश की है। समिति का कहना है कि भारत के शामिल होने से NATO प्लस को मजबूती मिलेगी। बता दें, NATO प्लस एक सुरक्षा व्यवस्था है जो वैश्विक रक्षा सहयोग को बढ़ावा देने के लिए बनाया गया है। इसमें पांच देशों के बीच गठबंधन है। ये देश हैं ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जापान, इजराइल और दक्षिण कोरिया। बताया जा रहा है कि अगर NATO प्लस का छठा हिस्सा भारत को बनाया जाता है तो इन देशों के बीच खुफिया जानकारी साझा करने में सुविधा होगी और मदद भी मिलेगी। साथ ही अगर भारत को NATO प्लस में शामिल किया जाता है तो देश को america के साथ रक्षा सुरक्षा से आसानी से जोड़ा जा सकेगा। संयुक्त राज्य america और चीनी कम्युनिस्ट पार्टी सीसीपी के बीच सामरिक प्रतिस्पर्धा पर सदन की चयन समिति के अध्यक्ष माइक गैलाघर और रैंकिंग सदस्य राजा कृष्णमूर्ति के नेतृत्व में NATO प्लस को मजबूत बनाने के लिए भारत को शामिल करने सहित ताइवान की क्षमता को बढ़ाने के लिए एक नीति प्रस्ताव को रखा गया। सदन की चयन समिति ने सिफारिश करते हुए कहा कि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के साथ रणनीतिक प्रतिस्पर्धा जीतना और ताइवान की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए america को भारत के साथ संबंधों को मजबूत करने की जरूरत है। समिति ने कहा कि अगर NATO प्लस का हिस्सा भारत को बनाया जाता है तो वैश्विक सुरक्षा को मजबूत मिलने के साथ ही भारत प्रशांत क्षेत्र में चीन की आक्रामकता को रोकने के लिए america और भारत की करीबी साझेदारी बढ़ेगी। बता दें, रिपब्लिकन नेतृत्व की पहल के बाद चयन समिति को लोकप्रिय रूप से चीन समिति कहा जाता है। पिछले छह वर्षों से इस प्रस्ताव पर काम कर रहे भारतीय अमेरिकी रमेश कपूर ने उम्मीद जताई कि सिफारिश को राष्ट्रीय रक्षा प्राधिकरण अधिनियम 2024 में जगह मिलेगी और अंत में देश का कानून बन जाएगा। उन्होंने कहा कि समिति में इस प्रस्ताव पर बात होना ही विकास की ओर बढ़ता एक कदम है। चीन समिति ने अपने सिफारिश में कहा कि ताइवान पर हमले के मामले में चीन के खिलाफ आर्थिक प्रतिबंध सबसे प्रभावी होंगे यदि प्रमुख जैसे जी सात, NATO, NATO प्लस और क्वाड सदस्य एकजुट हो जाएं। अगर ये भी सहयोगी देश एक संयुक्त प्रतिक्रिया पर बातचीत करेंगे तो चीन को कमजोर किया जा सकता है। चीन को कमजोर करने का ये अमेरिकी प्लान, जिसमें NATO प्लस के तहत भारत की बढ़ती ताकत को देखते हुए, जी हाँ, वो चाहते हैं कि भारत भी इसका हिस्सा बने ताकि चीन को करारा जवाब दिया जा सके। ये कूटनीति का एक पहला सिद्धांत भी कहा जा सकता है। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।